नमस्कार दोस्तों, CivilPlusit techno के नए वीडियो में आपका स्वागत है, जहां पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं स्टील के बारे में। तो यहां पे हम आज आपको बताएंगे कि आप स्टील slab में जो स्टील यूज़ होगी उसकी डिस्ट्रीब्यूशन बार, मेन बार और स्पेसिंग और उनकी क्वांटिटी कैसे निकालनी है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। मेनली यहाँ पे आपको जो भी मेन फार्मूलेज यूज़ करने सिखाएंगे उसमें आपका जो स्टील का वेट होगा वो भी हम यहाँ पे निकाल के दिखाएंगे कि आपकी slab में कितना वेट स्टील आएगा, और उसके साथ में भी हम आपको यहाँ पे उसके रेट्स के साथ में जो मार्केट रेट होगा उसका रेट निकाल के उसका प्राइस टोटल कितना बनेगा वो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम फॉर एग्जांपल एक slab लेते हैं जिसकी लेंथ हम लेने वाले हैं आठ मीटर बाय सोलह मीटर। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जो आपकी मेन बार आएंगी वो आपकी आएंगी जो आपका स्मॉल एरिया होगा, यानी जैसे आपकी जो शॉर्ट लेंथ होगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने यहाँ लिया हुआ है आठ मीटर, तो आठ मीटर लेंथ के पैरेलल जो आपकी बार दिख रही हैं जो हम प्लेस करेंगे अपने slab में वो आपकी मेनली आएगी मेन बार्स। क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे याद रखना है जो भी आपका जो भी आप एरिया ले रहे हो या slab का जो लेंथ विड्थ ले रहे हो उसमें जो शॉर्टेड लेंथ होगी वही आपकी मेन बार में कंसीडर की जाएगी, वहाँ पे आपकी मेन बार आएंगी, ठीक है। उसके बाद हमारी जो आएगी, उसके बाद हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है, डिस्ट्रीब्यूशन बार आपकी हमेशा जो भी आएंगी जिस लेंथ के पैरेलल आएगी वो आपकी होगी लॉन्ग लेंथ। जैसे कि इसमें हमने 16 मीटर लिया हुआ है, उसके पैरेलल जो भी हमारी बार्स आएंगी वो हमारी कंसीडर की जाएंगे डिस्ट्रीब्यूशन बार, जो कि आपकी मल्टीपल हो सकती हैं। वो भी आपको बताएंगे कि आप डिस्ट्रीब्यूशन बार और मेन बार कैसे निकालोगे, तो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। दोस्तों आपने एक चीज़ मेन याद रखनी है, जब भी आप डिस्ट्रीब्यूशन बार और मेन बार दे रहे होंगे तो उनके बीच में जो स्पेसिंग आएगी ना, वो स्पेसिंग आपने यहाँ पे छः इंच लेनी है, या आप उसको डेढ़ सौ सेंट एम एम भी कह सकते हैं। तो आपने हमेशा कंसीडर करना है इन दोनों के बीच में, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन बार है और ये मेन बार है, तो इन दोनों के बीच में जो स्पेस आएगी उसको आप स्पेसिंग कहते हैं, और वो स्पेसिंग आपने छः इंच लेनी है। आठ मीटर का अगर आप इसको फीट में कन्वर्ट करते हैं तो ये छब्बीस फीट के लगभग आएगा, और जो आपका सोलह मीटर इसको अगर आप फीट में कन्वर्ट करते हैं तो ये आपका फिफ्टी टू फीट के लगभग आएगा, जिसका कि हमने यहाँ पे आज वेट निकालना है और यहाँ पे उसकी नंबर ऑफ बार कंसीडर करनी है, वो निकालनी है।
दोस्तों आपने जो एक मेन चीज़ याद रखनी है, आपने हमेशा याद रखना है, जो अभी आप slab में डालेंगे ना, तो slab में जो आप बार लगाने वाले हैं, स्टील लगाने वाले हैं, उसका जो डाया है आपने 10 एम एम और 8 एम एम लेना है। मेन बार में आप मोस्टली क्या कर सकते हैं कि आपको जो आपका साइज़ डाया ज़्यादा है, जैसे 10 एम एम है, वो आपने मेन बार में लेना है, और जो डिस्ट्रीब्यूशन बार में लेना है वो आपने 8 एम एम लेना है। आप चाहें तो सेम डाया भी ले सकते हैं, अगर आपको मेन बार में 10 लिया तो आप डिस्ट्रीब्यूशन बार में भी 10 ले सकते हैं। वो आपका डिपेंड करता है स्ट्रक्चर पे, स्ट्रक्चर पे कितना लोड पड़ेगा, और जो आपकी slab वो सिंगल वे slab है या फिर डबल वे slab है, तो वो आपने वो ध्यान रखना है कि आपको किस हिसाब की ज़रूरत है, उस हिसाब से आपने यहाँ पे डाया कंसीडर करना है। लेकिन नॉर्मल slab में या फिर अगर सिंगल स्टोरी बिल्डिंग आप बना रहे हो तो वहाँ पे आपने 10 एम एम का और 8 एम एम का ही सरिया यूज़ में लाना है, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ बार स्टील के निकालने के जो हम फार्मूला लगाने वाले हैं वो मेनली आपका आएगा, आपने लिख लेना है यहाँ पे लॉन्ग साइड वॉल जो भी आएगी डिवाइड बाय स्पेसिंग, मतलब कि आपकी जब आप मेन बार के लिए निकाल रहे हैं तो आपका कंसीडर क्या होगा दोस्तों। देखिए जो आपकी मेन बार आएंगे वो आएंगी शॉर्ट बार में, दिखाई देंगे आपको, शॉर्ट लेंथ जो वो आपकी होगी वहाँ पे लगेंगी, लेकिन जो लेंथ हम कंसीडर करेंगे वो करेंगे हम जो हमारी लॉन्ग आएगी, क्योंकि जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन सॉरी मेन बार जो आ रही हैं वो आ कहाँ रही हैं, वो आ रही हैं यहाँ पे जो आपकी लॉन्ग लेंथ है उसके एरिए में ही आ रही हैं। तो आपको क्या कंसीडर करना है, जब आपने नंबर ऑफ़ बार्स निकालनी है मेन बार की कंडीशन में, तो आपने क्या करना है, जो लॉन्ग साइड होगी आपकी, जैसे यहाँ पे 16 मीटर लिया है तो हम 16 मीटर को डिवाइड करेंगे स्पेसिंग, स्पेसिंग कितनी ली हमने यहाँ पे लिए 6 इंच या फिर डेढ़ सौ एम एम आप ले सकते हैं, वन फिफ्टी एम एम आपने लेनी है। तो आपने 16 बाय डेढ़ सौ एम एम को जब आप इसको डिवाइड करते हैं तो आपकी कैलकुलेशन करने के बाद में जो आपकी नंबर ऑफ़ बार आएंगे वो आएंगे आपकी 106.6, जिसको आप अगर राउंड फिगर में लेंगे तो आप इसको 107 बार ले सकते हैं। और यहाँ पे आपने एक बात और ध्यान रखनी है, आपने इसको मोस्ट प्रोबेबली जब भी आपने कंसीडर करना है निकालनी है तो आपने एक एक्स्ट्रा बार ज़रूर लेनी है। जैसे कि आपकी 107 यहाँ पे निकली हैं तो आपने इसको 108 बार लेना है, एक बार आपने हमेशा एक्स्ट्रा ही लेनी है। इसके बाद हम सेम फार्मूला यूज़ करके हमने निकालनी है distribution bar. Number of distribution bar निकालने के लिए फार्मूला हम सेम यूज़ करेंगे, लेकिन जो लास्ट में हमने किया था वो लॉन्ग साइड का किया था, लॉन्ग साइड को डिवाइड किया था स्पेसिंग से, वो थी मेन बार के केस में। तो जब मेन बार के केस में था तो हमारी जो शॉर्टेस्ट लेंथ थी वो आ रही थी हमारी बार की, तो हमने उसमें क्या किया, लॉन्ग लेंथ यूज़ की थी। तो अभी इसमें क्या करने वाले हैं, अभी हम इसमें निकालने वाले हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो आप देख रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार क्या है, जो हमारी लॉन्गेस्ट स्टील बार आएंगी वो हमारी होंगी डिस्ट्रीब्यूशन बार। लेकिन वो किसके लेंथ में आ रही हैं, वो आ रही है हमारे यहाँ पे जो आठ मीटर हमने लिया है वो उस एरिए में हमारी डिस्ट्रीब्यूशन बार आ रही है। तो इस वजह से हम यहाँ पे क्या कंसिडर करेंगे, तो यहाँ पे हम कंसिडर करेंगे शॉर्ट साइड जो भी है हमारे, जैसे आठ मीटर है तो हम आठ मीटर को डिवाइड करेंगे स्पेसिंग से। तो स्पेसिंग हमारी कितनी है, हमारी स्पेसिंग है छः इंच, जो कि है हमारी डेढ़ सौ एम एम। अगर हम उसे मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो वो ज़ीरो पॉइंट वन फाइव आएगी। तो जब हम उसको कैलकुलेट करते हैं तो हमारी फिफ्टी थ्री बार्स आएंगी, जो स्टील बार्स आएंगी, नंबर ऑफ बार्स हमारी फिफ्टी थ्री आएंगी। और मैंने जैसे आपको बता कि हमने एक एक्स्ट्रा बार कंसीडर करनी है, तो हम यहाँ पे कंसीडर करेंगे फिफ्टी फोर बार्स। तो दोस्तों आप समझ रहे हैं कि जैसे मैंने आपको लॉन्ग वॉल के केस में बताया, सॉरी मेन मेन बार के केस में बताया, क्योंकि मेन बार्स हम कंसीडर कर रहे थे लॉन्ग लेंथ के एरिया को कवर करने के लिए, और शॉर्ट डिस्ट्रीब्यूशन बार का हमने कवर किया है लॉन्ग शॉर्ट लेंथ को कवर करने के लिए, उसके एरिया को कवर करने के लिए। <clears throat> तो दोस्तों यहाँ तक तो था कि हमारे नंबर ऑफ बार्स पता चल गए कि कितनी नंबर ऑफ बार्स हमारे slab में आने वाली हैं। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें फाइंड आउट करना है कि उसका वेट कितना होगा, क्योंकि जैसे वेट होगा आप उसके अकॉर्डिंग ही तो आपने वहाँ से मार्केट से अपने स्टील बार ऑर्डर करनी है कि हाँ आपको इतने किलो या इतने क्विंटल या इतने टन आपको स्टील बार चाहिए, जो कि आप वहाँ पे स्ट्रक्चर में यूज़ करने वाले हैं। तो वो कैसे हम फाइंड आउट करेंगे, तो उसके फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक स्टैंडर्ड फार्मूला है जो हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम निकालते हैं यहाँ पे मेन बार के लिए। तो जब मेन बार के लिए हम निकालेंगे तो इसका जो weight of formula for steel bar है वो आएगा अपना D square into L upon one sixty two point two. ये हमारा यहाँ पे फार्मूला आने वाला है, जिसमें कि हमारा डी क्या है, डी है डायमीटर ऑफ स्टील बार जो भी हम यूज़ करने वाले हैं उस जगह पे, ठीक है। और लेंथ क्या आएगी, एल आएगा हमारा लेंथ, जो भी उस पर्टिकुलर एरिया की लेंथ होगी। तो हम यहाँ पे मेन बार के लिए वेट निकालने वाले हैं। तो हमारी नंबर ऑफ बार्स ये हम जो निकालने वाले हैं फार्मूला लगेगा, ये निकलेगा सिंगल स्टील बार के लिए जो स्टैंडर्ड फार्मूला है। तो मेन बार में हम कौन सा डाया यूज़ करने वाले हैं स्टील बार का, तो वहाँ पे हम करने वाले हैं दस एम एम। तो हम सिंपली अपना दस एम एम वहाँ पे उसको अप्लाई करेंगे, उसको स्क्वायर मीटर करके और इंटू एट से करके जो हमारे यहाँ पे सिंगल बार के लिए जो वेट आएगा वो आएगा यहाँ पे four point nine three K G। ये हमारा है सिंगल स्टील बार के केस में, जो कि है मेन बार हम निकालने वाले हैं, उसके केस में ये आया। ज, जैसे कि आप जानते हैं यहाँ पे हमने जो main number of steel bar जो निकाली थी वो थी हमारे पास एक सौ आठ। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ये सिंगल के लिए निकाला हमने फोर पॉइंट नाइन थ्री, अब हमें निकालना है एक सौ आठ बार के लिए। तो हम सिंपली क्या करेंगे फोर पॉइंट नाइन थ्री को एक सौ आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे कि हमारा मेन बार्स जो लगेंगे स्ट्रक्चर में slab में उसका जो टोटल वेट आएगा वो आएगा फाइव थ्री टू यानी पाँच सौ बत्तीस के जी।
सेम एज हम यहाँ पे सेम फार्मूला अप्लाई करने वाले हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार के लिए। और डिस्ट्रीब्यूशन बार में हमने कौन सा डाया लिया था, वहाँ पे लिया था हमने एट एम एम। तो हम सिंपली एट को स्केयर करके उसको सिक्सटीन, सिक्सटीन जो कि हमारी लेंथ थी उससे हम उसे मल्टीप्लाई करेंगे। हमने यहाँ पे सिक्सटीन क्यों कंसीडर किया कि दोस्तों देखो नंबर ऑफ़ बार्स जो आई है हमारी शॉर्ट जो डिस्ट्रीब्यूशन बार आई है वो आई है सिक्सटीन लेंथ की, मतलब आप समझ रहे हैं कि हमें सिक्सटीन मीटर लंबी हमें स्टील बार्स लगानी है, इसलिए हमने यहाँ पे सिक्सटीन कंसीडर किया ना कि आठ कंसीडर किया, क्योंकि जब हमने नंबर ऑफ़ बार निकाली थी उसमें हमने निकाली थी कि उस एरिया के लिए कितनी की स्टील बार आएंगी, नंबर ऑफ़ बार आएंगी। लेकिन अभी हम निकाल रहे हैं वेट, तो उस एरिया की हमारे पास स्टील बार थी, नंबर ऑफ़ बार थी। अब उन्हें नंबर ऑफ़ सिंगल बॉल का एक का हमने स्टील बार का एक का वेट निकालना और उसको जितनी हमारी नंबर ऑफ़ बार्स वहाँ पे निकली थी उससे सिंपली हमें यहाँ मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे हम निकालते हैं। अब डिस्ट्रीब्यूशन बार के लिए सेम फार्मूला लगाएंगे, तो सेम फार्मूला निकालने के बाद जो हमारे पास वेट आया सिंगल बॉल का, जो एक सिंगल हमने स्टील ली है, सिंगल स्टील बार का जो वेट आया वो आया six point three one K G. और हमने आप पीछे देख सकते हैं हमने जो निकाला था फार्मूले लगा के तो हमारा आया था फिफ्टी फोर बार्स आई थी, और हम सिंपल यहाँ फिफ्टी फोर बार्स को सिक्स पॉइंट थ्री वन से मल्टीप्लाई करेंगे, जिससे कि हमारा जो टोटल डिस्ट्रीब्यूशन बार लगेंगे उनका जो वेट आएगा टोटल वो आएगा थ्री फोर्टी के जी। अभी हम थ्री फोर्टी के जी और जो हमारी मेन बार का वेट आया था फाइव थर्टी टू के जी को प्लस करने के बाद में जो हमारा टोटल आएगा वो आएगा आठ सौ बहत्तर के जी, एट सेवेंटी टू के जी। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक तो आपको पता चल गया होगा कि आपने वेट निकाल लिया, नंबर ऑफ़ बार निकाल लिए, कितना आपको सरिया वहाँ पे लगेगा, कितनी नंबर ऑफ़ बार लगेंगे और कितना सरिया आपको लगेगा जो कि आपने मार्केट से ऑर्डर करना है। इसके बाद हम यहाँ पे निकालने वाले हैं कि पर सरिये केजी के हिसाब से, मार्केट रेट के हिसाब से कितना तो आपका वहाँ पे कॉस्ट ऑफ स्टील कितनी आएगी। टोटल स्टील बार की कॉस्ट निकालने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, जो मार्केट रेट चला होगा, जैसे कि सपोज करिए अभी यहाँ पे मैं सेवेंटी कंसीडर करता हूँ कि यहाँ सेवेंटी पर केजी के हिसाब से आपका मार्केट रेट यहाँ पे चला हुआ है, तो वो यहाँ पे मैं कंसीडर करता हूँ। तो अपना जो सेवेंटी के जी है उसको हमने सिंपली क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है एट सेवेंटी टू के जी से। तो seventy two eight twenty eight seventy two को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी जो स्टील की कॉस्ट आएगी वो आएगी sixty one thousand forty rupees. ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे यहाँ पर तक स्टील आ जाएगी। उसके बाद में जैसा कि आप जानते हैं स्टील को बांधने के लिए जो हम बाइंडिंग वायर यूज़ करते हैं, जिसको तार बोलते हैं, पतला सा होता है, जो आपने देखा होगा आप कंस्ट्रक्शन लाइन में, जैसे कि आपने अपना घर बनाया होगा या फिर आप इस लाइन में काम करते हैं, अगर आप इंजीनियर तो आपको पता होगा कि बाइंडिंग वायर क्या होता है। तो दोस्तों नॉर्मली सिंपल ये है कि एक सिंपल सा फार्मूला है, जब बाइंडिंग वायर यूज़ करते हैं तो उसकी क्वांटिटी भी निकालनी पड़ेगी, आपको वो भी देना पड़ेगा कि आपको कितना बाइंडिंग वायर यहाँ पे यूज़ करना है। तो उसका सिंपल सा फार्मूला है टेन के जी पर टन। तो आपने सिंपली टेन के जी पर टन ले लेना है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, आपका जितना टोटल स्टील आया था, जो हमारे पास है 872 केजी जो हमारे पास आया, हमने सिंपल उसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना टेन से और डिवाइड कर देना उसको थाउजेंड से। तो उसके बाद जो हमारा कैलकुलेशन करके आएगा वो आएगा हमारा 8.72 केजी, यानी कि इतना आपको बाइंडिंग वायर इस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए लगेगा। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपको पता है जैसे आपने बाइंडिंग वायर का आपने आ, निकाल लिया वेट के कितना वेट लग गया, लेकिन आपको उस बाइंडिंग वायर की कॉस्ट भी निकालनी पड़ेगी। तो आपने वो क्या करना है, आपने एज पर मार्केट रेट जितना भी आपका बाइंडिंग वायर की कॉस्ट चली होगी वो आपने सिंपली मल्टीप्लाई कर देनी है आपके वेट से। तो यहाँ पे मैं कंसीडर कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर के जी। तो हमारा यहाँ पे जो वेट आया था वो आया था एट पॉइंट सेवन टू। तो हमने सिंपली क्या करना है, एट पॉइंट सेवन टू को सिक्सटी फाइव से मल्टीप्लाई करना है, तो जो उसकी कॉस्ट आएगी वो आएगी फाइव सिक्सटी सिक्स रुपीज़ ओनली। तो इतनी कॉस्ट आपकी वाइंडिंग वायर की आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में क्या होता है कि आपको जो सरिया आप अप्लाई कर रहे हो, जो आपने स्ट्रक्चर में बनाना है, तो उस सरिये को बांधने के लिए जो आपको लेबर लगेगी, जो आपको मैन पावर चाहिए, उसका भी तो रेट आपको कंसीडर करना पड़ेगा। तो वो आपको फ्री में काम करके देंगे नहीं, आपको उनको भी पे करना पड़ेगा। तो उसका जो कॉस्ट है, जो लेबर कॉस्ट आएगी आपको स्टील बाइंडिंग की, वो आपकी यहाँ पे मैं कंसीडर कर रहा हूँ राउंड फिगर है, या आपका मतलब आपके एरिया में अलग हो सकती है। अगर आप, आप लेबर से कंसीडर करेंगे वो कितना लेते हैं स्क्वायर फीटर के हिसाब से, केजी के हिसाब से, वो अलग मैटर कर सकता है। पर मैं यहाँ पे आपको अपने एग्जांपल के लिए बताता हूँ कि यहाँ पे मैंने six point five rupees पर के जी कंसीडर किया है जितना कि वो करेंगे। तो जो मेरी यहाँ पे कॉस्ट आई है वो मैंने क्या करना है, सिंपली सिक्स पॉइंट फाइव को मैंने मल्टीप्लाई करना है जो मेरे पास टोटल स्टील होगा, जो मेरा आया था एट सेवेंटी टू जो मेरे पास स्टील आया था उसको आपने सिंपल ही मल्टीप्लाई करना है इससे। तो आपका जो टोटल बाइंडिंग वायर का जो आएगा वो आएगा आपका five thousand six hundred sixty eight rupees आपका लेबर कॉस्ट आ जाएगा तार को, स्टील को बांधने में। ये सिर्फ बांधने की कॉस्ट है, उसके अलावा आपका बड़ा खर्चा होता है, ये चीज़ अलग चीज़ है। ठीक है दोस्तों, तो इसके वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं आपको और एक चीज़ बता देता हूँ। <clears throat> जब भी आपने मतलब स्ट्रक्चर प्रिपेयर कराना, slab प्रिपेयर करानी है या फिर स्टील वर्क करवाना है, तो वहाँ पे आपने मोस्ट प्रोबेबली याद रखना है जो कवर ब्लॉक्स होते हैं वो आपने स्पेसिंग देनी है कम से कम 15 एम एम से लेके 25 एम एम तक की आपने स्पेसिंग देनी है स्टील बार के नीचे जो होती है, आपको याद होगा, क्योंकि स्टील शटरिंग से लगनी नहीं चाहिए। जो सेंटरिंग आप प्रोवाइड कर रहे हो वहाँ पे आपकी वो स्टील बार कंसीडर मत टच नहीं करनी चाहिए। अगर वो टच करेगी तो इन केस वहाँ पे जो आपका कंक्रीट आप डालने वाले हैं वो कंक्रीट प्रॉपरली सेटल नहीं होगा, वो कंक्रीट से के अंदर फिक्स नहीं हो पाएंगे। अगर वो आपकी अगर मॉइस्चर के कांटेक्ट में अगर स्टील आती है तो उसमें जंग लगने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे। जब जंग लगेगी तो इरोजन होगी, उसकी वजह से वो पानी को सोखेगी और उसकी लाइफ, जो लाइफ लाइन है वो बहुत कम हो जाएगी, लाइफ टाइम बहुत कम हो जाएगा। और इसके साथ ही वीडियो को क्लोज़ करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि जो आपने स्पेसिंग देनी है, जो कवर ब्लॉक देना है आपने, वो ईच स्क्वायर मीटर पे आपके कम से कम पाँच होने चाहिए। पाँच कवर प्लेट्स आपने देने हैं हर स्क्वायर मीटर के बाद में। और बीम के केस में आपने क्या करना है, जो कवर ब्लॉक है वो आपको पर मीटर, मतलब हर एक मीटर के बाद में आपने स्पेसिंग देनी है उसको कम से कम पंद्रह एम एम से लेके पच्चीस एम एम की, ताकि जो आपका स्टील है वो कंक्रीट से बाहर ना जाए, कंक्रीट स्ट्रक्चर के बाद दिखना नहीं चाहिए। कभी-कभी होता है कि अगर वो शटरिंग के साथ में, स्ट्रटिंग के साथ में अगर कन अटैच होता है बिल्कुल, तो उसमें कंक्रीट प्रॉपर बाहर से कवर नहीं हो पाएगी स्टील। अगर स्टील आपकी अगर दिख रही है शटरिंग निकालने के बाद, जब भी आप शटरिंग निकालते हैं उसमें से, तो स्टील आपकी दिख रही है, तो वो क्या करेगी, वो पानी को, मॉइस्चर को कंज्यूम कर लेगी, जिससे उसमें इरोजन की समस्या बढ़ जाएगी, जंग लगने के चांसेस ज़्यादा होंगे, जिसकी वजह से उसकी लाइफ टाइम लाइफ उसकी वैलिडिटी कम हो जाएगी। तो आपने उसका ध्यान रखना, आपको प्रॉपर स्पेसिंग देनी है। जिस भी बंदे से आप काम करवा रहे हैं, लेबर से काम करवा रहे हैं, तो उसको प्रॉपर इसके बारे में गाइड करिए। अगर वो वैसे उनको पता होता है, लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान में चीज़ें रखनी है। उसके अलावा अगर आपको मैं बताऊँ तो मोस्ट प्रोबेबली अगर आप लोग शटरिंग प्रोवाइड करें तो वहाँ पे ना शटरिंग ऑयल भी आता है, आप शटरिंग ऑयल को यूज़ करना चाहिए, जिससे फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है। कुछ लोग जल्दबाजी में या कुछ रेता वगैरह यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से प्रॉपर फिनिशिंग नहीं आती। तो आपने ये ध्यान रखना है कि आप जब भी slab डलवा रहे हैं तो आप वहाँ पे शटरिंग ऑयल यूज़ करिए। मोस्ट प्रोबेबली एक जो शटरिंग ऑयल जो एक लीटर आता है वो थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव स्क्वायर मीटर के बीच में हो जाता है, काम में आ जाता है वुडन प्लेट के केस में अगर मैं बात करूँ तो। उसके अलावा अगर आपकी एम एस प्लेट और ये प्लाई है तो वही एक लीटर जो शटरिंग ऑयल है वो आपका सेवेंटी फाइव से लेके eighty square feet square metre shuttering तक काम में आ सकता है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। मेरे हिसाब से ये जो वीडियो मैंने बनाया है शायद आपके लिए हेल्पफुल हो, जो यहाँ पे मैंने आपको स्टील, होपफुली ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभदायक हो, आपको मदद करे, आपको स्टील के बारे में कुछ पता चला हो। मेरी तरफ से मैंने सिखाने की कोशिश की है, जितना मैं आपको बता सकता था मैंने कोशिश की इस वीडियो में कवर करूं। अगर आपको कुछ क्वेरी रह जाती तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं उसके बारे में आगे और भी वीडियो बना के डाल दूँगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू. वीडियो को क्लोज़ करने से पहले लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.